नमस्कार हमारा उत्राखन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जियोती सांसत का चुनाव जीतने की बाद से हरिद्वार सालसादर तरवेद्र सिंग रावत रोड की पहुंचे और सभी कारे करताओं का आभार व्यक्त उन्होंने किया वहीं आपको बता दे कि इस दोरान उन्होंने कहा कि अगर मंत्रीपद के लिए उन्हें नहीं चुना गया तो ये मीडिया दिल्ली के नेताओं से सवाल करे साथी उन्होंने ये कहा कि वो हरिद्वार में रह रहे हरिद्वार की जुनता के हिट में काम करेंगे और साथी हरिद्वार में किसान और मजदूर सभी तरह के लोगों ने जो नहें उनका साथ दिया है उसके वो सदैवा भारी रहेंगे आभार भी तरकत करना चाहता हूं कि आप लोगों ने इतने प्रचंड बहुमत के साथ हर्दवार लोग सब्सक्राइब और मुझे शांसर न्यासे बना कर भी जाए तो आपको सवाल कहीं हो और फूजना पड़ेगा तो पार्टी के साथ बैटके डिसाइड करेंगे कि मंगल और के लिए क्या रंडिकी होगी कारेकरताओं के साथ बैटकर करके से रंडिकी बनाएंगे अगा कि और देरादून से आप बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर केंद्र में बनी नई सरकार उत्राखंड को मिली है सौगात उत्राखंड सरकार को केंद्र में नई जिम्यदारी मिली है 1562.44 करोड रुपे की धनराशी जारी की गई है केंद्री वित्यमंत्राला ने राज्यों को जारी की है धनराशी प्यमधामी ने प्यम और वित्यमंत्री का अभार जिता है इसके लिए तो बड़ी सोगात एक तरीके से उत्राखंड को मिली है प्यमधामी ने प्यम मोदी का इसके लिए आभार भी जताया है बड़ी सोगात इसको माना जा रहा है और उत्राखंट सरकार को केंद्री करोव में मिली है हिस्टेदारी 1562.44 करोडोपी की धनराशी जारी की गई है केंद्री वित्यवंत्राले ने ये राशी जारी की है और इसके लिए इसे अंधामी ने फुद्धानमंत्री मोदी का आभार यहां पर जताया है तो एक बड़ी सौगात इसको माना जा रहा है उत्राखंट के लिए शरकार को केंद्री करोव में इस्टेदारी मिली है 1562.44 करोडोपी की ये धनराशी है तो इस वक्त की बड़ी और एहन जारकारी आपको बता रहे है क्युक्कि फुद्ध मुखेवंद्री पुषकर सिंग धामी ने पजारमंत्री नरेद्र मोधी का आभार जताया है वित्तमंत्री निर्भलासी तरा मण का यहां पर उन्होंने आभार जताया है तो केंद्री करों में एक बड़ी इस्तिदारी है और अमनगर में कॉंग्रेस कारे करताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते वे प्रदर्शन करने के साथ ही भवानी गंजबे केंद्र सरकार का पुतला दहन किया है यूद कॉंग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता एडवोकेट फैजूल हक ने केंदर सरकार पर नीट परिक्षा में हुई धंदली कारोप लगाते हुए कहा कि सरकार लगातार युवाओं के भविश्य के साथ खिलवार कर रही है और साथ ही उन्होंने कहा कि नीट परिक्षा में एक ही केंदर के कई बच्चे जो है पास होना सरकारी तंत्र और विवस्था पर प्रस्विचे ने लगाता है अभ्यर्थियों के साथ न्याय की मांग उन्होंने की है कि यह नीट की जो परिक्षा है पूरे देश में आयुजीत की भरस्तर कर जारा इसमें विराद इस्तर पर धांदली है और यह नौजवानों के साथ युगाओं के साथ एक बहुत बड़ा धुका है हर किसी परिक्षा का एक बार से कलेंडर जारी होता है इसी तरीके से इसमें भी कलेंडर जारी हुआ था इसका परिक्षा 14 तारिक को घोजित होना था जिस दिन पूरे देश में लोगसवा की चुनाओं की मत गढ़ना हो रही थी उस दिन इसको जह है सडियंत्र के तैस नीट के रियल्ड को आउट किया गया और उसके इतनी बड़ी धांदी है कि एकी सेंटर के लोग जहें बिल्कुल टॉप आगा है पूरे देश के अंदर करते हैं उनको मोगा नहीं मिलता हो और यह जो हैं धानली करके अपने जो हिताइसी लोग है उनको अनाप सनाप अंकों से और एकी सेंटर में आड़ बच्चों का जो है पूरे अंकलाना यह सब जो है इस परिक्षा पर परिक्षा वेवस्ता पर सवाल खड़े करता है उसकी बारती किसान यूनियन आमबावता गुट का तीन दिवसी राश्री अधिवेशन और चिंतन शिवर हरी द्वारस्थिद रोडी वेल वाला में शुरू हो गया है आपको बता दे कि इस तीन दिवसी चिंतन शिवर में किसानों से जुड़ी समस्याओं पर चर्चा की राश्री अधिवेशन और चिंतन सिवर में अलगलग राज्यों से भारी संख्या में किसान आये हुए हैं इस पर भारती किसान यूनियन आमबावता गुट के राश्री अध्यक्स चोधरी रिशिपाल आमबावता का कहना है कि संगठन को मजबूत कर असहायो को मदद करो और जबीन चिनने वाले पूंची पतियों का विरोज करो तो हरिद्वार से आपको ये खबर बता रहे हैं जहापर किसानों से जुड़ी समस्याओं की चर्चा के लिए कई राजों से भारी संख्या में किसान यहां पर एकत्रित हुए और तीन दिवसी एक चिंतन शिवर का यूजन किया गया और चिंतन शिवर में आपको बता दे किसाने से जुड़ी तमाम मुद्दे तमाम समस्याओं और तमाम मुद्दों पर जो है यहां पर चर्चा की राश्ट्रिया धिवेशर और चिंतन शिवर के नाम से यह तीन दिवसी शिवर चलाया गया जिसमें आपको बता दे कि इसमें कई राज्यों के किसान पहुंचे हैं और किसानों से संबंधित विश्यों पर और मुद्दों पर इसमें चर्चा की जा रही है किसान का कज्चा मुट्टी कि लिए किसान का नंबर दो MSB की कारणी नंबर तइन जो इस धेस में इसान के उताथ भेष्भाव की जो राज्मीती जो लुक्त हैं उनके विरोदमें कल और परश होगा है दो दिन यही तरह हमें करना है और चुनाव की बात रही चुनाव तो तो ना तो इसकी कुसी ना इसका गब सरकार तो कुसी की भी नहीं बनी और ये जो सरकार बनी ये बैसाकी की सरकार है छे महीने चले आठ महीने चले अब आपको क्या लगता है कि रजी आप उंदों में फस गई तुम ही कहूं मैं तो ये नहीं कहूंगा पर मैं ये कह रहा हूं अब ये जितने भी आएं हैं कि सब्कार चलाने वारे नहीं हैं और अब देरादू उन से बड़ी ख़बर सामने आ रही है जो आपर राजी निर्वाचन आयोग उप्चुनाओ के लिए तयार नज़र आ रहा है बदरिनाथ मंगलोर विदानसबा सीट पर होना है उप्चुनाओ और बदरिनाथ में विदानसबा सीट में बनाए जाएंगे 210 पोलिंग बोथ मंगलोर विदानसबा सीट में बनाए जाएंगे 135 पोलिंग बोथ तो ये बड़ी जानकारी उप्षिनाओ के मंदे नजर जहां पर इस तरफ अब यह भी लोगसभा चुनाओ निफ्टे है और जो है साथ राज्यों में देश्वर के विद्यांसभाद के उप्षिनाओ भी होने हैं तो ऐसे में दो सीटे उत्राखंकी भी हैं जिसमें सिवद्रिनाथ और मंगलौर यह हैं और इसको लेकर करके प्रशासन और राजिश्वतार एक पर त्यार होगे निर्वासन आयोगी अपनी तैयारिया कर रहा है और अभी सुषना भी इसके लिए जो है तारीकों का एलान पह तो वहीं बद्रिनाथ में भी एक लाग से जादा मतदाता होने वाले हैं और उनके लिए बद्रिनाथ में 10 पोलिंग बूस बनाए गए हैं वहीं मंगलौर में 32 पोलिंग बूस है जिसमें मतदाता जाकर की अपने मत का प्रयोग करेंगी तो एक तरीक से तयारियार देखे जाये तो शुरू कर दी गई हैं और एसे में अब 10 जुलाई को मतदान होना है और 13 जुलाई को इस उप्षुनाओं की नतीजे साम जाए लिए तो मंगलार और बद्रिनाथ विदान सबस्थीर पर उप्षुनाओं होने हैं तो ऐसे में बीते दिनों तारीकों का ऐलान ही हो गया था उत्राखन प्रदेश के क्रिशी मंत्री और उधम सिंग नगर दिले के प्रभारी गणेश जोशी ने जिले के अधिकारियों की बैठक में जो है अधिकारियों को सक्त निर्देश दिये हैं कि वो अपने ओफिस में सुभाय दस और बारा बजे तक बैठकर जनता की समस्याओं को सुने महीं मीटिंग के बाद से मंत्री काशिपूर में भाजपानेता दीपक बाली के आवास पर पहुँश कर पत्रकारों से रूबरु हुई उन्होंने बत्रकार वारता में कहा कि देश के प्रजान मंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश की कमान समाल रहे हैं और जिन्हें जिस तरीके से जनता का पारस नहीं मिला है वो अपने आप से में एक मिसाल है कर दो कि देश करेंद्र मंत्री बने हैं वही इस जिरे से एक विदान सवाव को छोड़का है अन्य सवी धान सवाव से भार्टी एक पार्टी के प्रचाथी अजे फड़जी को पचंड बहूं समर्थन मिला है और उत्राखन में सबसे ज्यादे मतों से माननी है अजे फड़जी बज़ेए हुए जिसके लिए यहां की जिन्प्रा का अधार चिनने रहाया हूँ किसाम सम्मा निजी की सच्वी किस्त बीस जार करोड़ पे जारी कर दिये हैं इसी परकार तीन करोड़ आवास बना की गुष्णा करने का निणे उसमें लिया है मैं प्रधान मंत्री जी का अभारुद्ध प्रच्पाम और अवैद खनन के भंडारन के खबर प्रसारित होने के बाद से खनन विभाग हरकत में आ गया है विभाग ने अवैद खनन के भंडारन करने वालों पर शिकंजा कसने की तैयारिया शुरू कर दी है हरिद्वार के विभिन शेत्रों में अवैद खनन का भंडारन किया जा रहा है वहीं विभाग के अधिकारी अब इन जगों पर चापिमारी करने और अवैद घती विधियों पर रोक लगाने के लिए सक्री हो गए है खनन विभाग के अधिकारी काजिम रजा ने वताया इस मामले में कि विभाग में एक टीम गठित की है जो इन शेत्रों में निगरानी करेगी और अवैद खनन के भंडारण को रोकने के लिए सक्त कारवाई करेगी वहीं इस अभियान के तहित विभाग कई जगहों पर शाफिमारी करेगा और अवैद खनन सामगरी को लेकर भी जो है यहाँ पर शाफिमारी की जाएगी और अवैद खनन सामगरी को जब्स किया जाएगा तो हरिदवार की यह तस्वीरे हैं जहां पर अवैद खनन के भंडारण को लेकर के प्रशासन एक बार फिर से सक्त नजर आ रहा है और इस सक्ती को लेकर के कारवाई की मांग की जा रही है क्योंकि मीडिया में खबरे चलने के बाद से प्रशासन जाक चुका है और यह जो अवैद खनन का भंडारण किया गया एक तरीके से उस पर प्रशासन सक्त नजर आ रहा है और कहा जा रहा है कि इसकी जब्ती होगी जो अवैद खनन किया गया है उसकी जब्ती होगी कि बाते हैं संयुक टीम साथ बिगवार सरी निरिशन करा गया था तब भी भंडारों पर जिरूपित किया गया था पैनल्टी और अभी भी जब भी कोई अवैद भंडार मिलता उस पर लगातार कारवाई कर जा रही है इस संब्द में हमने लेटर लिख रहा है करम के इनको बिल्कुल हटा दिया जाए यहां से और आगे कारवाई के लिए भी लिख रहे हैं और अभी एक परसों एक मामला आया था टेंसों चुक का वैद करना का उसमें भी आज तीम गई हुए जाच करने के लिए बहुत सारे ल नहीं होता है तो जो जो उसका प्रप्राइटर नाम दिखा होता है कभी कुछ कभी कुछ तो सब्सक्राइब कर दिया है कि 15 जून से पहले मांसून के द्रिश्टिकात सभी तैयारिया पूरी कर लिजाए सभी विभाग 15 जून तक आपदा प्रबंधन के लिए नोडल अधि कारियों की तैनाती करना सुनिश्चित करें वहीं स्टीपी प्लांट और पुराने पुलों का सेफ्टी ऑडिट किया जाए इसे के साथ ही उन्होंने कहा कि ये सुनिश्चित किया जाए कि बिजली के तारों से कोई घटना घटित नहोग तो ये देरादून से ये तस्वीर आपको दिखा रहे है जापर मौनसून को लेकर कि सरकार अब एक्शन मोड में निज़र आ रही है सीहमधामी ने बैठक की और कहा कि मौनसून क्यूकि आने वाला है और उससे पहले तायारे पूरी तरके से कर ली जाए क्योंकि मौनसून में तमाम तरीके के ऐसी खबरे आती है कि लापरवाही की वज़े से जानवाल का नुकसान भी कही बार हो जाता है तो ऐसे में जो है सभी वागों के दिगारियों के साथ यहाँ पर बैठक करते हुए सेमधामी नजर आए और कहा कि इस मौनसून से पहले पूरी तयारिया कर ली जाए नोडल अधिकारी जो है तरनाद किये जाए और विजली को लेकर के भी कोई दिक्कत ना आए क्योंकि विजली के तारों से कई बार करेंट के चपेट माने से लोगों के मौत हो जाती है मौनसून में तो इन सभी चीजों पर नजर रखते हुए जो है तयारिया पहले ही कर ली जाए मौनसून को लेकर के सियम धामी ये सकत निर्देश देते हुए यहाँ पर नजर आए और उसी बैठक की ये तस्वीरे है क्योंकि मौनसून में तमाम तरीके के नुकसान होता है प्रदेश में तो ऐसे में पहले ही प्रशासन और सरकार सकत नजर आ रही है और सरकार का कहना है कि किसी भी तरीके की लापरवाही न बरती जाए इसके लिए जो है पहले ही मेटिंग करके चीजे सुनेशित कर ली जाए मौनसून को देखते हुए चारधाम यात्रा में स्वास्त विवस्थाओं पर धामी सरकार एक्टिव मोर्ड में काम करने की तयारी में है जिसे लेकर के स्वास्त मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत की अध्यक्षता में पैठक की गई तो वही इस बात पर स्वास्त मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत ने कहा कि अब डेंगू के प्रकोब की दस्तक होने की शुरुआत होगी और लगभग तीन महीने से आचार सहीता के चलते कई अधूरे काम पूरे करने हैं इस देखते हुए हम समिक्षा बैठक करेंगे साथी उन्होंने ये भी कहा कि लगभग पंदरसों नर्सिंग स्टाफ की भरती हम करने जा रहे हैं और लगभग दस अजार युवाओं को हम नोकरी देने जा रहे हैं तो अधियो को अधियो कि अधिये हैं देखे स्वास्ति विवास्तम्य हम कोई कमी निका रहे हैं राज मैंने समिक्षा बैठक में रखिये क्योंकि अब चार दाम यात्रा में भी काफी तैयार हम लोग उने की हैं अभी फिर देंगी का भी शुरुआत होने वाली है तो उसके लिए आज बैठक रखी है जो अधुरे काम है क्योंकि लगबगर तीन मैने से आचार सहिता थी उनको भी बहुत जल्दी पूरा करने है और लगबगर पंद्रा सो नर्सिंग स्टाब के अभी हम और भरती करने जा रहे हैं डॉक्टर के और भरती करने जा रहे हैं पैरा मेडिकल स्टाब के और भरती करने जा रहे हैं इस साल हमान लगबगर दस हजार युवाओं को नौपर दिना उत्राकम के एक रिश्री मंत्री गनेश योशी ने अधिकारियों के साथ बैठक की है और इस दोरान उन्होंने अधिकारियों को सख्त दिशाने देश दिये हैं अपने आफिस में सुभध 10 से 12 विजे तक दोपहर जन्ता की समस्याओं को सुनने को कहा है और मीटिंग के बाद से गनेश योशी बीजे पी नेता दीपक बाली के आवास पर पहुँचे और इस दोरान उन्होंने कहा कि देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी तीसरी बार देश की कमान सभाल रहे हैं और उन्हें जिस तरीके से जन्ता का पारस नहीं मिला है वो अपने आप में एक मिसाल है कि अन्य सभी धान सवाव से भार्तियत्ता पार्टी के प्रचंथी अजे भड़ जी को सब्सक्राइब मिला है और उत्राखन में सबसे जादे मतों से मानिया अजे भड़ जी बज़े हुए मैं उसके लिए यहां की जंप्रा का अधार लुक्तने के लिए हूँ और उसकार से मोदी जी ने पहरी कैबिनेट में किसानों की चंता की है किसान सम्मा ने लिए कि 27 बीस जार कुर्ण पे जारी कर दिये हैं उसकी परकार तीन करोड आवास बना की घुष्णा करने का नणे उसमें लिया है प्रधान मंत्री जी का अभर्द प्रप्म्त और लोकसवा चुनाओं में उत्रप्रदेश की फैजवाद लोकसवा सीट पर बीजेपी की करारी हार हुई है और समाजवादी पार्टी से अभधेश प्रसाद ने जीत दर्ज की है इस बात पर कॉंग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष करनमाहरा ने चुटकी लेते हुए कहा कि बीजेपी को संकराचार्यों का श्राप लग गया है क्योंकि बीजेपी ने शंकराचार्यों के तुलना रावन से की थी मही दूसरी तरफ बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भठने पर अठवार करते हुए कहा कि कॉंग्रेस को किसका श्राप लगा है वो इसकी समिक्षा करे जबकि बीजेपी शंकराचार्यों का सम्मान करती है बीजेपी को शंकराचारे जी का श्राप लग गया है शंकराचारे जी जो सनातन धर्म के अधिश्ता है किस तरफी किसे काम कॉ고ने संकराचारी की फिलना भारति जेनता पार्टी के संकराण के लोगों ने रावन से की थी और उसी का दुस्परिनाम है कि अयोग्या और उसके साथ लगी भी च्छै विधान सभाओं में बीजेपी का प्रदर्शन बहुत खराब रहा और देश में भी आप देखेगा आने वाले पुजिनुमत तस्मिक साफ हो जाएगी इंडिया के डिपन्दन अपनी सरकार बनाने है इले का सराब पड़ा कितना सराब पड़ा वह दंता देख रही है भार जंता पाल्पी अपने संकार अचारे को सम्मान करती है भाइब भव्या राम मंदिर का निर्मान मोदी जी के सासन काल में हुआ है यह चानिक कुछ विश्य होते हैं जिन विश्यों को लेकर एक पू जो उन सब दुस्ट पड़ाओं को से भी हमने पड़ने के रहनिती बनाएंगे साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अभ्योग ते नश्य का आदी था और अकेले ही चोरी के घटनाओ को अंजाम देता था जिसके साथ जो है उसके कबजे से लगबग सोला लाख रुपे की ज्वेलरे भी बरामत की गई है तो इसमें पुलिस के दौरा जहां काफे परियासिस में किया था और उससे पहले पटेलनेगर और पहले क्लेमेंट टाउन चेथ में चोरी की घटनाई हुई थी तो इसमें पुलिस के दौरा जहां काफे परियासिस में किया गए हमारे एसोजी की टीम दी लगी रही हमारे जो मुखवीर है उनको भी सतर्क किया गया था और सीचिटी फुटवीजी काफी इसमें खुजबिन की गई काफी अंदोगों को इसमें लगा लेकिन अन्तता जो और उत्राखन के प्रशिद भगवान श्री विश्वनात और मा जगदीष शिलार डोली रथ यात्रा काशीपुर पहुझने पर शरधालों ने जोरदार स्वागत किया महीं यात्रा का स्वागत कारिक्रम आपको बता दे वारवडाही भवी किया गया और रामनगर रोड पर ये कारिक्रम हुआ महरोत्रा इंटरप्राइजेज पर आयुजित किया गया डोली रत्रयात्रा के मुख्य पुरोहित उत्राखंड के पूर्वशिक्षा मंत्री प्रसाद नेथानी ने इसके पुराडिक मैद्व के बारे में बताया और उस इस्थान पर ये डोली चलती है आपको बता दे उन्होंने कहा कि विशोन परवत में धर्मगुरु ने तपश्या की उसके बाद से स्वामी रामतीर्थ ने तपश्या की और उस स्थान पर ये डोली चलती है इस बार 25 वर्स में यात्रा पे निकली है 16 माई से घरद्वास और अब तक आपके वाले विशुनात में 25 की तोली परुतर ज्यात्रा का यहां आपको बहुत सुबागे साथ यहां पर आपको बहुत सुबागे सामस्ता हूं कि यह आत्रा आज हमारे स्थान पर आपके इन्होंने हमें आश्रवाद दिया विश्व न्यान के लिए बहुत सबुद्धी की बात है मुझे बहुत ही आप लोगों के बहुत दर्नवाद दे जाता हूं कि भरी दूप में आप लोग यहां पर आए और यात्रा का सफ़र बनाने का एसाथ करा दस जार पांट सो किलोमीटर यह यात्रा चलती है काशिपर में एक स्थान है और ऐसे ही पूरे महीने पूरे उत्रा सब्सक्राइब को अपना अच्छे बाद है तो हमारा उत्राखन देख रहे थे आप बुलेटिन पर फिल हाल इतना ही नमस्कार